हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका Option Trading के एक और लर्निंग वीडियो में। दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि बार बारह जनवरी के दिन मार्केट में क्या हुआ है। देखिए बारह जनवरी के दिन मार्केट काफ़ी बुलिश रहा है। क्यों रहा है बुलिश, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर एफ I और डी I का डाटा आप देख सकते हैं। यहाँ पर एफ I F I ने 340 करोड़ रुपए की यहाँ पर सेलिंग की है और डी I ने यहाँ पर 2911 करोड़ रुपए की बाइंग की है, जिसका इम्पैक्ट यहाँ पर हमें चार्ट पर भी देखने को मिला है। चलिए मैं आपको चार्ट पर लेकर चलता हूँ। तो हम आ गए हैं अपने चार्ट के ऊपर। देखें यह 12 जनवरी का चार्ट है। देखिए Oprator ने यहाँ पर एक बड़ा सा रेड कैंडल बनाया और यहाँ पर रिटेलर को यहाँ पर इनवाइट किया कि आ जाओ, यहाँ पर मार्केट नीचे जाने वाला है। तो यहाँ पर रिटेलर आए और उन्होंने यहाँ पर छोटे-छोटे से रेड कैंडल बनाए। यहाँ पर Oprator आसानी से मार्केट को ऊपर ले लेकर चले गए। फिर देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट करने के बाद फिर से यहाँ पर सेलर को इनवाइट किया और फिर यहाँ पर बाइंग में लेकर चले गए मार्केट को। फिर यहाँ पर सेलर को इनवाइट किया, फिर यहाँ से बाइंग में लेकर चले गए। फिर यहाँ सेलर को इनवाइट किया, फिर यहाँ पर ऊपर मार्केट को लेकर चले गए। आज मार्केट के अंदर सेलर को सारा दिन यहाँ पर ट्रैप किया है और ये Oprator ने ही किया है। अगर मार्केट में Oprator ना हो तो रिटेलर यहाँ पर 90% लॉस में ना हो। जिस तरह से शिकारी अपना जाल बिछाता है अपने शिकार को पकड़ने के लिए, इसी तरह Oprator भी यहाँ पर जाल बिछाते हैं रिटेलर को ट्रैप करने के लिए। तो देखिए आप भी इसी तरह से एफ I और डी I का डाटा देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं मार्केट आज किसको ट्रैप करने वाला है। आपको एफ I और डी I का डाटा देखना है, उसमें उससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि मार्केट में कल कौन ट्रैप होने वाला है, सेलर ट्रैप होने वाला है या फिर बायर ट्रैप होने वाला है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ ये आपको किस तरह से पता लगेगा। अब देखिए अगर एफ I और डी I इनका डाटा अगर मार्केट में बुलिश है तो समझ ले यहाँ पर सेलर मार्केट के अंदर ट्रैप होने वाला है अगले दिन। और अगर एफ I और डी I इनका डाटा बेरिश है तो समझ लो यहाँ पर बायर ट्रैप होने वाला है अगले दिन मार्केट के अंदर।